हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, अपना कार्य कर रहे होंगे। चलिए आज हम करेंगे SCERT द्वारा दी गई वर्कशीट दिनांक 28 एक 2022 क्रमांक संख्या है 10। आज की वर्कशीट हमारी reading campaign numeracy class three. यहाँ पर ए बी सी आपका जो भी सेक्शन हो लिख लीजिएगा। वीक टू की है, थीम फ्लावर्स एंड फ्रूट्स। यहाँ पे स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे टीचर का नाम। तो चलिए बच्चों, बिना समय गवाए वर्कशीट शुरू करते हैं। क्या दिया गया है? अंगूर के गुच्छे। छुट्टियों में काजल अपने परिवार के साथ गांव में रहने गई। गांव में उसके दादाजी के फलों के बहुत सारे बगीचे हैं। इस समय बगीचे में मीठे और रसीले अंगूर लगे हुए हैं। काजल ने अपने दादाजी के साथ बगीचे से अंगूर के बहुत सारे गुच्छे लेकर आई। काजल अपने दादाजी के साथ अंगूर के बहुत सारे गुच्छे लेकर आई। दादाजी ने कहा, बेटा सभी को अंगूर देना। काजल ने घर आकर अंगूर को अच्छे से धोया और सभी भाई बहनों को अंगूर के छोटे छोटे गुच्छे बांट दिए। काजल का भाई रोहित बोला, चलो गिनते हैं किसको सबसे ज़्यादा अंगूर मिले हैं। सारे बच्चों ने अपने अपने गुच्छे के अंगूरों को गिनना शुरू कर दिया। रोहित ने सभी बच्चों को मिले अंगूरों की संख्या को एक तालिका में लिखा। चलिए रोहित ने किस तरह से सभी अंगूरों को तालिका में लिखा देखते हैं। यहाँ बच्चे का नाम, अंगूरों की संख्या, यहाँ पे काजल, रोहित, अमन, चारू, ये बच्चों के नाम हैं। और कितनी संख्या है अंगूरों की? काजल के पास चौंतीस और रोहित के पास पच्चीस और अमन के पास अट्ठाईस, चारू के पास इकतालीस। तो चलिए आगे देखते क्या दिया हुआ है। अब आप तालिका को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे ज़्यादा अंगूर किसको मिले हैं? सबसे ज़्यादा अंगूर बच्चों किसको मिले हैं? ये तालिका देखकर आपको उत्तर देने हैं। तो सबसे ज़्यादा अंगूर देखिए चारू को मिले हैं। चारू को कितने मिले हैं? 41 यानी इकतालीस। तो यहाँ पे चारू। दूसरा देखिए, सबसे कम अंगूर किसको मिले हैं? सबसे कम अंगूर किसको मिले हैं? ये रोहित को। रोहित को कितने मिले हैं? 25। तो यहाँ पे रोहित।
यहाँ पे क्या लिखेंगे? रोहित। ठीक बच्चों, ये रोहित। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या दिया हुआ है? अमन और काजल में से किसने, किसके पास सबसे ज़्यादा अंगूर हैं? ये देखिए यहाँ पे अमन और काजल, ये है काजल और ये अमन, इन दोनों के पास में सबसे ज़्यादा अंगूर किसके पास हैं? वो काजल के पास है। काजल के पास चौंतीस और अमन के पास अट्ठाईस हैं। तो चलिए यहाँ पे काजल लिख लेते हैं। और चौथा प्रश्न क्या देखिए, सभी बच्चों को मिले अंगूरों की संख्या को बढ़ते क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर में लगाइए। देखिए सब बच्चों को जो अंगूर मिले हैं उन्हें हमें असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, बढ़ते क्रम में। तो पहले हम कम वाले लिखेंगे। चलिए लिख लेते हैं क्या दिया हुआ है। सबसे कम है रोहित का, तो यहाँ पे पच्चीस। उसके बाद अमन को मिले हैं अट्ठाईस, तो यहाँ अट्ठाईस, और काजल को मिले हैं चौंतीस, थर्टी फोर, और चारू को मिले हैं फोर्टी वन यानी इकतालीस। चलिए आगे देखते हैं क्या है। सभी बच्चों ने मिल मिलकर अंगूरों का मज़ा लिया। आपको कौन सा फल पसंद है? सभी बच्चों ने तो अंगूरों का मज़ा लिया, आपको कौन से फल पसंद है बच्चों? यहाँ पे आपको लिखना है, जैसे मुझे आम पसंद है, तो आपको क्या पसंद है वो आप लिख सकते हैं यहाँ पर, जो आपको पसंद हो। चलिए आगे देखते क्या दिया है। Note for teacher, the teacher should reach out to the children for the better understanding of the worksheet as per need. अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों के, बच्चों को सभी चीज़ों को मिल बांट कर खाने के लिए प्रेरित कीजिए। आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी बाहर निकले बच्चों मास्क ज़रूर लगाएं। कोरोना को हराना है तो मास्क लगाना है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वर्कशीट आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी हर वीडियो की। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें। Bye bye.